सनातन धर में कार्थिक महीनी का विशेश महत्व है कार्थिक महीनी के एक रिष्णु पक्ष के अश्ट में तिथी पर होई अश्टमी मनाई जाती है इस दिन विवाहित महिलाएं अपने पुत्र की लंबी आयू और सुखी जीवन के लिए व्रत रखती हैं वहीं रात के समय म लाजश में तारों को देख करते हैं इस व्रत को करने से पुत्रवती महिलाओं मनोवांजित फल्द की प्राप्ती होती है ईस शूप अफसर पर महीनाएं विधिविदान से होई-अश्टमी का व्रत रखती है इस वीडियो में अब हम आपको बताते थैं कि होई-श्टमी कब है होई अश्टमी का श्योग मोहरत क्या है और इस दिन क्या श्योभ योग बन रहा है चलिए वीडियो की शुरुवात करते हैं हर साल कार्थिक महिने में होई अश्टमी मनाई जाती है ये पर्व कार्थिक महिने के क्रिश्न पक्ष की अश्टमितिती को मनाया जाता है इस साल कार्थिक महिने के क्रिश्न पक्ष की अश्टमितिती 24 अक्टूबर को देरात एक बच कर 18 मिनट पर शुरू होगी वही 25 अक्टूबर को देरात एक बच कर 58 मिनट पर खत्म होगी यानि कि 24 अक्टूबर के दिन होई अश्टमी का पर्प मनाया जाएगा कार्तिक महीने के क्रिश्न पक्ष की अश्टमिति थी यानि कि होई अश्टमी को पूजा का विशेश महत्व है इस दिन शुब महुरच 24 अक्टूबर को संध्याकाल 5 बच कर 42 मिनट से लेकर 6 बच कर 49 मिनट तक है संध्याकाल में तारे देखने के बाद ही अपना व्रत का पारण करें वही होई अश्टमी को चंद्रोदे के समय देरात 11 बच कर 55 मिनट पर है जोतिश्यों की माने तो होई अश्टमी पर कई मंगलकारी योग बन रहे हैं इन योग में जगत के पालनहार भगवान विश्णु की पूजा करने से साधक को सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है इस योब अबसर पर संध्यायोग अंब्रसिद्धी योग का निर्माण हो रहा है इसके अलावा सरवार्थि सिद्धी योग और गुरू पुश्प योग का भी निर्माण हो रहा है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करें और इसी के साथ ही अगर आप तक दानिक जागरण को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो लेटेस्ट खबरों को जानने के लिए आप दानिक जागरण को जरूर सब्सक्राइब करें